नमस्कार, मेरा नाम AZAD MISHRA है। मैं परास्नातक 2022 बैच का विद्यार्थी हूँ, केंद्रीय विश्वविद्यालय इलाहाबाद। वर्तमान में मैं पीएचडी के प्रवेश परीक्षा का एग्ज़ाम दे रहा हूँ और मैं एक सिविल का एस्पायरेंट भी हूँ। Hindi विषय से मेरा परास्नातक रहा, Hindi विषय मेरा ऑप्शनल भी है। मैंने जून 2023 परीक्षा ugcnet परीक्षा में JRF से उत्तीर्ण किया है, जिसमें मेरा 99.88 परसेंटाइल मार्क्स रहा। और मैं फ़िलहाल अभी अपनी स्ट्रेटजी शेयर करने के लिए आप सभी के सामने हाजिर हूँ। और जैसे इसी क्रम में बताते हैं कि ugcnet का एग्ज़ाम जो है यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के द्वारा असिस्टेंट प्रोफेसर के एलिजिबिलिटी के लिए कराया जाता है, जिसमें दो पेपर्स होते हैं। एक सब्जेक्ट का पेपर होता है जिसमें 100 क्वेश्चंस आते हैं और पहला 50 क्वेश्चन का फर्स्ट पेपर होता है। फर्स्ट पेपर जनरल एप्टीट्यूड का टेस्ट होता है, जिसमें क्रमशः teaching aptitude, research aptitude, data interpretation, DI, maths के कुछ क्वेश्चंस और जी जीएस से रिलेटेड कंप्यूटर बेसिक्स, इन्वायरमेंट, इस सबसे प्रश्न आते हैं। तो जिसे बुक लिस्ट अगर मैं जीएस पेपर फर्स्ट में बताना चाहूँ तो इसका रोल काफ़ी ज़्यादा रहता है ugcnet के पेपर में, क्योंकि सब्जेक्ट का जो पेपर होता है सौ क्वेश्चन का होता है और बच्चे उसमें अच्छा अपने हिसाब से मतलब करते हैं, सभी अच्छा करते हैं। JRF की कट ऑफ नेट से कम से कम पाँच से सात क्वेश्चन लगभग एक नॉर्मली ज़्यादा जाती है। जैसे कि मैं अपने सब्जेक्ट का बताना चाहूँगा तो आ, Hindi विषय में लगभग कट ऑफ सौ के आसपास रहती है। जून 2023 के एग्ज़ाम में बानवे नाइन्टी टू सबसे कम कट ऑफ लगभग उस बार थी, क्योंकि पेपर थोड़ा टफ था, तो रही थी बानवे क्वेश्चन। तो Hindi का मतलब पेपर फर्स्ट का रोल रहता है रहता है। तो पेपर फर्स्ट के मैं बुक लिस्ट बताना चाहूँगा कि बुक इसीलिए के वी एस मदान की बुक आती है, जो कि कम से कम 600 से 700 पेज की बुक है। इसमें सभी यूनिट्स बढ़िया से डिस्क्रिप्टिव टाइप में दिए गए हैं, उसके पीछे कुछ क्वेश्चंस भी दिए गए हैं। और इसके लिए यूट्यूब, कुछ यूट्यूब चैनल जिनका काफ़ी ज़्यादा योगदान रहता है कम समय में कवर करने के लिए, क्योंकि के वी एस मदान की बुक काफ़ी लंबी पड़ जाती है, लेकिन बच्चे उसको पढ़ते हैं। और एक अनअकैडमी पे मतलब एक सर हैं भरत कुमार, मैंने उनके कुछ लेक्चर लेक्चर्स देखे थे। और लेकिन अब ये मेरी स्ट्रेटजी रही तो, लेकिन फिर भी एक चैनल और है तलवीर सिंह, जिनका बच्चे काफ़ी ज़्यादा नाम लेते हैं और उनसे पेपर फर्स्ट की तैयारी उन्होंने काफ़ी अच्छी कराई। उनकी पीडीएफ टेलीग्राम पे नॉर्मली अवेलेबल हो जाते हैं।
अब इसमें कुछ यूनिट वाइज, जैसे कि पहली unit research teach research teaching aptitude है। टीचिंग एप्टीट्यूड में क्या है कि कुछ प्रश्न प्रश्न जो लगातार रिपीट होते हैं, तो इसके लिए सबसे पहला काम P I Q P I Q solve करना paper first paper first paper second दोनों के लिए बहुत ही मतलब आवश्यक है, अति आवश्यक है। पेपर जैसे कि डा डी और पेपर फर्स्ट में आप पी I Q देखेंगे, उसके हिसाब से टेक्स्ट एक टेक्स्ट बुक का ऐप आता है, उसका सब्सक्रिप्शन अगर ले लीजिए तो आप काफ़ी अच्छा होगा। उस पर सभी प्रीवियस के पेपर्स अवेलेबल रहते हैं और उसके पेपर को सॉल्व करते हुए पेपर पैटर्न को समझना काफ़ी आवश्यक है, इससे तैयारी आसान हो जाती है। P I Q solve market में अवेलेबल होते हैं, यूथ की बुक आती है, घटनाचक्र की बुक आती है, काफ़ी मतलब बुक आती हैं। टेक्स्ट बुक के ऐप पे भी पेपर्स पड़े हुए हैं, उसको सॉल्व को मैंने देखा था और उसी हिसाब से तैयारी की थी। टीचिंग एप्टीट्यूड वगैरह में क्वेश्चन बहुत ज़्यादा टफ नहीं रहते हैं, तो उसे नॉर्मली पी I Q के तहत और के वी एस मदान की बुक या लेक्चर से आराम से किया जाता है। रिसर्च एप्टीट्यूड में थोड़ा सा रिसर्च मेथोडोलॉजी भी रहती है और थोड़ा सा बच्चे इसको टफ मानते हैं, तो इसके लिए आप पी I Q को देखते हुए काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिस से किया जा सकता है पी I Q से। और के वी एस मदान की बुक अवेलेबल है ही। उसके बाद डी I D I में रोल थोड़ा सा मैथ का रोल रहता है, लेकिन वो बहुत बेसिक मैथ होती है, जैसे परसेंटेज के परसेंटेज बेसिक सवाल रहते हैं और इसको भी आसानी से ये प्रैक्टिस पे किया जा सकता है। कंप्यूटर के कुछ बेसिक क्वेश्चन रहते हैं, कुछ इन्वायरमेंट के बेसिक क्वेश्चन रहते हैं, वो पी I Q से ही कवर किए जा सकते हैं। पेपर फर्स्ट यहाँ तक ही है। उसके बाद पेपर सेकंड, पेपर सेकंड मेरा विषय Hindi रहा है। Hindi में दस यूनिट हैं, दस यू, दस यूनिट में भाषा विज्ञान, उसके बाद Hindi साहित्य का इतिहास आदिकाल से आधुनिक काल तक, का, काव्यशास्त्र, निबंध, नाटक, उपन्यास, कहानियाँ, उसके बाद अन्य गद्य विधाएँ। अन्य गद्य विधाएँ में जैसे कुछ आत्मकथाएँ हैं, कुछ जीवनियाँ हैं और कुछ उपन्यास भी हैं और कुछ उपन्यास के छोटे-छोटे पार्ट्स हैं। कुछ रचनाएँ मैं पीछे से ही कवर करना चाहूँगा। यूनिट टेन, सबसे पहले यूनिट टेन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें काफ़ी लेंदी कुछ बुक्स लगी हैं, जैसे ज़िंदगी नामा हो गया, रमणिका गुप्ता के आप हुदरी हो गई, सुरानी दे, देवी की रचना प्रेमचंद घर में हो गया, और ऐसे ही कुछ बड़ी-बड़ी रचनाएं हैं, लेकिन उनको बहुत ज़्यादा मतलब अगर आपके पास आप बाकायदा छः से सात महीने आठ महीने समय इस परीक्षा को देना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं। अगर नहीं भी पढ़ना चाहते हैं तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखते हुए उस बुक के लिए काफ़ी यूट्यूब चैनल्स अवेलेबल हैं, उनसे नोट्स बना सकते हैं या बुक की इसका समरी डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम पे काफ़ी टीचरों के पीडीएफ मिल सकते हैं, वहाँ से कवर कर सकते हैं। और इस बार जून 2023 के बाद से पेपर पैटर्न इस प्रकार का रहा कि टेक्स्ट से सीधे सीधे सवाल आ रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा मतलब अगर आप शॉर्ट में पढ़ के उसे कवर नहीं किया जा सकता। तो यूनिट टेन में जो जितनी भी रचनाएं हैं, कुछ छोटे रचनाएँ भी हैं, जैसे जामुन का पेड़ कृष्णचंद्र का, ये बहुत दो तीन पेज की रचना है, तो इसको जो छोटी रचना है उनको हम पूरा पूरा पढ़ें तो उससे उस ज़्यादा उससे सबसे ज़्यादा लाभ है। जो बड़ी रचना है जैसे 500-600 पेज का ज़िंदगी नामा हो गया, रमणिका गुप्ता का की आत्मकथा आप उधरी हो गई, ऐसी रचनाओं को हम शॉर्ट्स में अगर नोट्स बना लें कहीं से, पीआई को को एक तरफ से कवर कर लें तो लाभदायक रहेगा, क्योंकि टाइम का भी रोल इसमें रहता है और रचनाएं अगर पूरी पढ़ेंगे तो भी फिर उतनी ही माइंड में रहेंगी और एक तरफ से क्वेश्चन को देखते हुए अगर शॉर्ट नोट्स बनाएंगे तो भी अच्छा रहेगा। इसके बाद उपन्यास हैं, उपन्यास में कुछ उपन्यास ऐसे हैं जो मतलब बड़े भी हैं लेकिन उन्हें पढ़ना मस्ट है, क्योंकि Hindi जैसा विषय है आगे भी वो रचनाएं काम आनी ही आनी है। जैसे गोदान हो गया, मैला फणीश्वर नाथ रेणु की मैला आंचल हो गई, ये सब रचनाएं पूरा पढ़ना आवश्यक है। बिना पढ़े हम जैसे कि पात्र से सीधे सीधे पात्र से प्रश्न आ जाते हैं, ऐसे दो तरह के रचनाओं में पात्र होते हैं, एक होते हैं मुख्य पात्र, एक होते हैं गौण पात्र। तो मुख्य पात्रों से अगर आपको प्रश्न पूछे गया तो आप शॉर्ट नोट से तो हो जाता है, लेकिन गौण पात्रों के बारे में अगर उनका कोई टेक्स्ट दे, कुछ कथन दे दिए गए या कुछ दे दिया गया तो उसमें परेशानियां सामने आती हैं और छोटे छोटे मिस्टेक होती हैं और वही हमें JRF से दूर करती हैं। तो उपन्यासों को पढ़ना होगा, उनकी कुछ, हाँ, उनमें जैसे उपन्यासों में सबसे बड़ी चीज़ तीन भाग में मैं कहूँगा तो उसका पढ़ने का क्रम होना चाहिए। एक तो सीधे सीधे आप टेक्स्ट पढ़ लिया, उससे क्वेश्चन, पात्रों के क्वेश्चन हो गए, एक कहानी समरी दिमाग में बैठ गई और क्वेश्चन हो रहे हैं, भूमिका पे प्रश्न। और राइटर्स ने Hindi में सबसे बड़ी चीज़ होती है एक एक रचनाओं पे विभिन्न आलोचकों के कथन भी बहुत आवश्यक होते हैं, जैसे कि हजारी प्रसाद द्विवेदी हो गए, नंदुलाल वाजपेयी हो गए, महाप्रसाद द्विवेदी हो गए, श्याम सुंदर दास हो गए और सबसे बड़ी चीज़ रामचंद्र शुक्ल हो गए। रामचंद्र शुक्ल से रिलेटेड आठ से दस प्रश्न आपको सीधे सीधे एग्जाम के सौ प्रश्नों में दिखेंगे ही दिखेंगे, चाहे वह रचनाओं से रिलेटेड हो, चाहे रामचंद्र शुक्ल के Hindi साहित्य के इतिहास से रिलेटेड हो, वो या तो किसी रचना पे सीधे उन्होंने उनका वक्तव्य रहेगा या किसी कवि के बारे में रहेगा या किसी रचना के बारे में रहेगा। तो उपन्यास, कहानियाँ और निबंध जितने भी लगे हैं उन पे रामचंद्र शुक्ल के कोट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, रचनाओं की भूमिकाएं इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, क्योंकि जो लेखक रहते हैं वो अपनी भूमिका में कुछ ऐसे तथ्य डालते हैं, जैसे मैला आंचल, गोदान, इन सब की भूमिकाएँ पढ़ना तो बहुत ही आवश्यक है। लगभग लगभग सभी रचनाओं की भूमिका आप बिना छोड़े नहीं जा सकते हैं। तो ये भूमिका हो गया। दूसरी चीज़, टेक्स्ट आप पढ़ेंगे तो टेक्स्ट से क्वेश्चन होने ही होने हैं, जैसे पात्रों के क्वेश्चन सीधे सीधे, और बीच बीच की उपन्यासों में बीच बीच की कहानियाँ पूछ ली जाती है, किसी स्थान का जिक्र है तो स्थान का देखना वो मस्ट है, वहाँ का क्या इन्वायरमेंट है, इन्वायरमेंट से प्रश्न आ जाते हैं। और सीधे सीधे उस अगर उस रचना में कुछ ऐसे तथ्य दिए गए हैं जो किसी दूसरी रचना में जो कि बहुत हाईलाइटेड रचना है और उसमें दिए गए हैं, तो दोनों के तुलनात्मक प्रश्न भी अब आजकल के ट्रेंड में पूछे जा रहे हैं। तो इससे बच्चे बहुत वो हो जाते हैं कि ये कहाँ से आ गए, तो सिलेबस में था ही नहीं, ऐसा नहीं था उपन्यास में। लेकिन वो तुलनात्मक रूप से आपको वो पीआई को देखते हुए उसके नोट्स बनाने पड़ेंगे।
कुछ उपन्यास छोटे या जैसे कि मन्नू भंडारी की है रचना है और ये महाभोज महाभोज नाटक है, उपन्यास भी है लेकिन यहाँ इसमें नाटक लगा हुआ है। ये सब रचनाएँ आप सीधे सीधे कवर करना ज़रूरी हो जाता है। उसके बाद नाटक नाटक में चंद्रगुप्त लगा है, स्कंदगुप्त लगा है और ध्रुवस्वामिनी है, ये जयशंकर प्रसाद के नाटक हैं। और आधे अधूरे मोहन राकेश का नाटक है, एक और द्रोणाचार्य है। तो ऐसे ऐसे ये बहुत बड़े नहीं हैं रचनाएँ, इनको पूरा आप पूरी तरह से पढ़ना, नाटक में सीधे सीधे पात्र के कथन पूछे जाते हैं। और ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य से जैसे चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य से लिखा गया नाटक है, तो स्कंदगुप्त और स्कंदगुप्त नाटक और चंद्रगुप्त नाटक काफ़ी पैरेलल हो जाता है, क्योंकि उनकी इन्वायरमेंट, उसकी दशा, जैसे गुप्त चंद्रगुप्त जो है चंद्रगुप्त द्वितीय की कथा पे आधारित है, उनके भाई रामगुप्त की कहानी पे आधारित है ध्रुवस्वामी, तो वो ध्रुवस्वामिनी भी इसी परिप्रेक्ष्य का नाटक है, लेकिन थोड़ा सा वो भी अलग हो जाता है। तो इसके पात्र, इसकी पूरी समरी आपको बिना पूरा टेक्स्ट पढ़े नहीं कह सकते हैं। जैसे किसी का कथन, जैसे जो चंद्रगुप्त का कथन मान लीजिए, चंद्रगुप्त में चंद्रगुप्त द्वितीय का कथन है, और यही सेम सेम ऐसी एक रचना बाणभट्ट की आत्मकथा भी है। बाणभट्ट की आत्मकथा की भी की कंडीशन भी सेम ही सेम है। बाणभट्ट उसमें भी रहते हैं, उनमें भी कथन आपको ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य के कथन दिखाई देंगे, राजाओं के कथन दिखाई देंगे, उस परिप्रेक्ष्य के लड़ाइयों के कथन दिखाई देंगे। तो ये कथन आपको उसमें पात्रों का काफ़ी ध्यान रखना होगा और गौड़ पात्र जो हैं उनको नोट करने होंगे, उनके कथन देखने होंगे और रचना भी पूरी तरह से पढ़नी होगी। आधे अधूरे नाटक हो गया, यह एक सामाजिक पारिवारिक समस्या पर आधारित नाटक है, तो ये नाटक भी और पूरा पढ़ पढ़ने पे बहुत ही अच्छा रहेगा। और इसके नाटक क्योंकि बहुत ज़्यादा बच्चों को कम समझ में आते हैं, तो इसके लिए मैं कहूँगा कि जो डीडी नेशनल एक चैनल है यूट्यूब पे, और उस पर कभी ना, नाटकों का मंचन सीधे सीधे कर दिया गया है, तो अगर आप उसे एक धारावाहिक की तरह देखना चाहें तो एक जैसे दृश्य का जो मैटर होता है वो भूलने में एक कहानी और एक पात्र के द्वारा क्या कथन कहा जा रहा है ये बनाने में, एक बिंब बनाने में बहुत ही आवश्यक हो जाता है। अब इसके बाद हम आते हैं कि कहानियाँ कहानियाँ सोलह सत्रह कहानियाँ सीधे सीधे टेक्स्ट में लगी हैं। कहानियाँ तो पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा सौ पेज में सभी कहानियाँ आ जाएंगी क्रम से। जैसे कि एक टोकरी भर मिट्टी जब दो पेज की कहानी है, कानों में कंगना ये भी ज़्यादा ज़्यादा पाँच छः पेज की कहानी है। और इसमें कुछ बड़ी कहानियाँ भी हैं जैसे जिनको और जिनके तथ्य कुछ ऐसे रखे गए हैं कि जिनको भी एकदम लगेगा आप पढ़ते हुए कि ये एक उपन्यास बनता हुआ चला जा रहा है, जैसे परिंदे कहानी हो गया। तो इसमें क्या करना है कि जो बड़ी कहानियां हैं उनके हम सीधे सीधे पीआईक्यू के फैक्ट्स यूट्यूब के द्वारा या कहीं से पीआईक्यू करते हुए भी नोट कर सकते हैं। टेक्स्ट जब मैंने बताया तो टेक्स्ट बुक का सब्सक्रिप्शन ले लीजिए, क्योंकि मुझे बहुत ही उससे वहाँ से हेल्प हुई थी, क्योंकि मैंने तीन चार साल के पेपर्स वहाँ से सॉल्व कर लिए थे, उसके नोट मुझे 40 से 50 परसेंट पेपर सीधे सीधे वहीं से दिख रहे थे कि क्योंकि एक यूजीसी का पैटर्न है और वो उसी पैटर्न पे पेपर, या तो पैटर्न बहुत ज़्यादा हटेगा तो कथन के पर पे थोड़ा बहुत चेंजिंग हुई, लेकिन फैक्ट्स आपको समझ में आ जाएँगे कि ये क्वेश्चन यहाँ से पूछना चाह रहा है और हम ऐसे कवर कर सकते हैं। तो कहानियाँ आप पढ़ेंगे, कहानियों में सबसे बड़ी चीज़ किस कहानी कौन से सन की है, कौन से राइटर की है, और उन लेखकों को नोट करके उन लेखकों की अन्य रचनाएँ कौन सी हैं, उन रचनाओं का क्रम। जैसे रचनाओं के क्रम से जो संबंधित कहानियों उपन्यास से सवाल आते हैं सीधे सीधे जो राइटर्स के टेक्स्ट लगे हैं उन्हीं से टच होती हैं। जैसे कि राजेंद्र बाला घोष की रचना है या प्रेमचंद का का ईदगाह है, तो प्रेमचंद के मान लीजिए ईदगाह है तो ईदगाह से मानसरोवर में उनकी कहानियाँ संकलित है मानसरोवर एक दो में, तो जितनी भी कहानियाँ हैं उनका क्रम लगाने के लिए आप उनके सन सीधे सीधे नोट कर सकते हैं, एक खाका दिमाग में बना सकते हैं जितनी कहानियाँ टेक्स्ट में उनके भी और उन राइटरों से जुड़े हुए उनके आसपास की भी सीधे। तो इससे सीधे सीधे प्रश्न आपके हो जाए। उनसे रिलेटेड अगर कोई पत्रिका है, उनकी कहानी सबसे पहले कहाँ कहाँ पे लिखी गई, कहाँ किस सन में आई, किस पत्रिका में आई, वो पत्रिका वो पत्रिका भी बहुत, जैसे सरस्वती पत्रिका हो गई या किसी कहानी उसमें आ रही तो वो आप नोट कर सकते हैं। तो ये एक आपका नोट्स बन जाएगा। उसके बाद निबंध, निबंध भी तेरह चौदह निबंध इसमें लगे हुए हैं। कुछ निबंध छोटे भी हैं, कुछ निबंध बहुत बड़े हैं। जैसे कविता क्या है निबंध बहुत ज़्यादा सात आठ पेज का है। और ये बालकृष्ण भट्ट का निबंध शिवशंभू चिट्ठे, ये लेंदी है, कई भाग हैं। तो एक चीज़ ये है कि इसमें जैसे निबंध में क्या किस पा, पाँच छः पार्ट है तो पार्ट के नाम, और जैसे कुछ दो निबंध इसमें ऐसे हैं कि मजदूरी और प्रेम करके है और एक सौंदर्य कला, तो दोनों निबंध सेम सेम है। तो इसमें क्या होगा, आप निबंध को पहले पढ़िए, निबंध के कुछ पीआईक्यू देखते हुए कि कौन कहाँ से प्रश्न सीधे पुटअप हो रहे हैं, कौन सी लाइन बहुत इंपॉर्टेंट हो रही है और कौन आज के परिप्रेक्ष्य में वो प्रासंगिक है। जो प्रासंगिक लाइनें होती हैं सीधे सीधे परीक्षा में आपको दिखेंगे, और उसमें भी कि, उस पर निबंध पे भी किस आलोचक ने क्या कहा है उसको भी नोट करना है। कौन कौन से भाग हैं, निबंध का समय पीरियड क्या, टाइम पीरियड क्या रहा है, टाइम पीरियड वह किस पत्रिका में सर्वप्रथम आया, क्या उसका परिप्रेक्ष्य क्या है, उसके वातावरण क्या है, ये सब देखते हुए उसके भाग वगैरह नोट करके पीआईक्यू से सीधे सीधे हम उसको कवर कर सकते हैं। निबंध निबंध कहानी को पढ़ना मस्ट। अब हम इसके बाद आते हैं कि कविताएं, यूनिट सिक्स में कविताएं हैं। कविताएं क्या क्या है इस बार आ, मे, मेरा JRF जून 2023 में रहा, लेकिन इस बार जो परीक्षा 2024 में जो यूनिट की परीक्षा कैंसिल हो गई, मैंने उसका पेपर देखा, क्योंकि यह ऑफलाइन बेस पे पेपर था, तो पेपर मैंने एनालिसिस किया कि कविताओं का रोल काफ़ी ज़्यादा था। कवि क्योंकि इसके पहले कविताएँ इस स्तर की नहीं, कविताओं ज़्यादा ज़्यादा क्या होता था, यह कविता किससे लिखी गई, इस कविता में तत् क्या कहना चाह रहा है या किस पर, जैसे अंधेरे में कविता है तो अंधेरे में कविता में या एक जो कि मुक्तिबोध की रचना है, मुक्तिबोध ने का रोल जो है ये प्रगतिवादी कवि के रूप में जाने जाते हैं। तो ये एक औद्योगिक वो सर्वहारा वर्ग का प्रदेश से प्रदेश करता हुआ और ये फैंटेसी के जनक कहते हैं तो फैंटेसी से इस की यह रचना फैंटेसी से है, इस कविता में किस किन शब्दों में फैंटेसी है। लेकिन इस बार क्या है, कविताओं में डीपली प्रश्न पूछे गए। पूरी कविता को आप पढ़ना है पढ़ना, बिना पढ़े आप एग्जाम हॉल में नहीं बैठ सकते हैं, क्योंकि इस बार क्या किए गए, कविताओं की पंक्तियाँ आ गई। प्रथम पंक्ति दे दे रहा है, बीच से पंक्ति दे दे रहा है, लास्ट की पंक्ति दे रहा है और उसके क्रम पूछ दे रहा है। तो इस प्रकार के तथ्य सीधे सीधे तथ्य आ रहे हैं, जिसका उसकी भावना, उसकी कविता के मूल से कोई लेना देना नहीं है, बिना कविता पढ़े एग्जाम हॉल में नहीं बैठ सकते हैं। कुछ शब्द ऐसे दे दे रहे हैं कि इस फलाना शब्द का इस कविता में क्या अर्थ है, फलाना कविता किस स्थिति को प्रदर्शित करता है, तो इस प्रकार की कविताओं में प्रश्न आ रहे हैं। भक्तिकाल की कविता, आजकल की कविता में भावार्थ देखते हुए कविताओं को पढ़ना जरूरी है। घनानंद के के कुछ सूरदास के दोहे, घनानंद की पंक्तियाँ और तुलसीदास की पंक्ति, उत्तरकांड से कुछ पंक्तियाँ, ये सब उस कविता में है, कविताओं में है। उसके बाद आधुनिक काल की कविताएँ जो हैं, जो आसानी से दो दो पेज की, एक एक पेज की कविताएँ हैं, नागार्जुन की कविताएँ हैं लगी हुई हैं, मुक्तिबोध की कविताएँ लगी हुई हैं, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की राम की शक्ति पूजा जो कि सबसे टफेस्ट कविता मानी जाती है वो भी है। उसमें भी आपको पंक्तियों का क्रम देखना होगा और उनके भावार्थ, उनमें शब्द शब्द निकाल के उसके अर्थ देखने होंगे। और P I Q, P I Q तो इस बार का जो पेपर है वो कविताओं के लिए सबसे अच्छा है, क्योंकि जितने भी यूट्यूबर, जितने भी अभी तक का पी आई क्यू था वह सीधे सीधे उसको लपेट दे रहा है, क्योंकि इस बार का कुछ पैटर्न ही अलग कविताओं के विशेष में रहा। बाकी प्रश्न उपन्यास, नाटक इत्यादि के लिए तो लगभग लगभग वही रहे, आलोचकों के प्रश्न और तथ्य के प्रश्न सभी हैं, लेकिन कविताओं का रोल इस बार सबसे ज़्यादा रहा। उसके बाद हम आते हैं भाषा विज्ञान पे। भाषा विज्ञान में जितने अधिनियम, भाषा से संबंधित अधिनियम, खासकर Hindi भाषा से रिलेटेड, लेकिन Hindi भाषा के अतर भी प्रश्न आ जाते हैं। राजभाषा आयोग उन्नीस सौ पचपन में बना, उस पर सीधा प्रश्न इस बार आया हुआ था। और संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस से लेकर तीन सौ इक्यावन तक एक एक अनुच्छेद में क्या क्या चीज़ें हैं वो आपको नोट करना पड़े, पड़ेगा। राजभाषा से Hindi भाषा से संबंधित Hindi भाषा क्षेत्र क्या कौन कौन से हैं, कहाँ कहाँ कौन सी बोली बोली जाती है, कौन से भाषा उपभाषा, इन सब का एक नोट्स बनाना होगा। अधिनियमों का एक नोट्स बनाना होगा, उनका क्रम पीरियड में किस किस समय में क्या क्या संशोधन हुए, Hindi को राजभाषा का दर्जा कैसे मिला, राजभाषा आयोग कैसे मिला, Hindi भाषा की क्या भूमिका है, ये सबसे संबंधित प्रश्न। और उसके बाद मानक लिपि क्या है, देवनागरी लिपि क्या है, देवनागरी लिपि का विकास कैसे हुआ, काले काका कालेलकर समिति क्या है, इससे संबंधित प्रश्न सीधे सीधे परीक्षा में आ जाते हैं। उस समितियों के मेंबर कौन कौन रहे, तो ये भाषा विज्ञान का तथ्य हो गया। उसके बाद हम आते हैं Hindi साहित्य के इतिहास से। Hindi साहित्य के इतिहास के सबसे महत्वपूर्ण बुक रामचंद्र शुक्ल का इतिहास। और फैक्ट्स के लिए आप रचनाओं का, हाँ कुछ रचनाएं जैसे Hindi साहित्य के इतिहास से रचनाएं, पत्रिकाओं का, पत्रिकाएं आ गया, रचनाएं आ गई, आदिकाल की रचनाएं आ गई, भक्तकाल की रचनाएं आ गई, आदिकाल की कविताएं रेवा तटवट वगैरह लगी हुई, चंद्र बधाई की रचना, तो इन सबके भी प्रश्न आसपास घुमा के ही पूछता है। मिश्र बंधु की रचनाएं, मिश्र बंधु के और तत् लेखकों के पूरा नाम, इन सब का तो पता ही होना चाहिए, उनकी रचनाओं के बारे में पता होना चाहिए।
ये सब चीज़ें पूछता है। Hindi साहित्य के इतिहास रामचंद्र शुक्ल शुक्ल का है, इसको एक बार दो बार अगर आप रीडिंग लगा लेंगे तो ये फ्यूचर इन फ्यूचर भी काम आने वाला है। रामचंद्र और शुक्ल की बुक के लिए मैं तो कहूँगा कि Hindi ऑप्शनल की एक जो वीडियो आती है दिव्य कीर्ति ऑप्शनल की वीडियो इस समय टेलीग्राम पे, खैर वो तो आउट वीडियो थी लेकिन अवेलेबल है, कहीं न कहीं से आप अगर खोजेंगे तो मिल सकती है। तो मैंने Hindi ऑप्शनल की वीडियोज़ कवर की हुई थी तो वहाँ से भी चीज़ें कवर हो सकती है। रामचंद्र शुक्ल की बुक नहीं भी पढ़ेंगे तो वहाँ से हो जाएगा। उसके बाद आप जो है भाषा के, ये Hindi साहित्य के आदिकाल हो गया, भक्तकाल हो गया, सीधा सरस्वती पांडे गोविंद पांडे की बुक से फैक्ट्स नोट कर सकते हैं। और उसके बाद जो है आप पी I Q से देखते हुए भी Hindi साहित्य के जितने रामचंद्र कोटेशन के लिए कुछ पी डी एफ अवेलेबल है उन सबको कर सकते हैं। धन्यवाद।
क्या बात कर रहे हैं?
पहले बंद कीजिए ना।
हाँ बंद करें। एक कैमरा दूसरा ऑन करो।
पहचान रहे हैं आप? पहचान रहे हैं कौन है?
दूसरा कैमरा ऑन करो।
ये कौन से ड्रेस में आप आए हैं?